नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. जीवन में अगर पैसा ना हो तो कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि पैसे के बिना ना तो लाइफ चलेगी और ना कोई सम्मान देता। यानी पैसा बहुत ज़रूरी। आज हम आपको, अगर हम तंत्र शास्त्र की माने तो छोटे-छोटे प्रयोग करने से जीवन की मुश्किलें ज़रूर दूर होती है, क्योंकि हर एक पेड़ पौधे, हर एक प्रयोग में कुछ न कुछ पॉजिटिव असर भी होता है और पॉजिटिव तरीके से जीवन में आपके बदलाव भी होता है, एक ठहराव होता है। चलिए शुरुआत करते हैं। आज पांच प्रयोग में से एक कोई भी एक कर लें आप तो यकीनन जीवन की मुश्किलें कम होंगी। तो पहला है गोमती चक्र। इसके बारे में तो आप जानते होंगे, ये माँ लक्ष्मी को बहुत पसंद है और गोमती चक्र तंत्र क्रियाओं में भी डालता है असर। कहा जाता है गोमती चक्र अगर आप अपने घर के छोटे बच्चों को पहना देते हैं कमर में, चांदी वगैरह में मढ़वा कर, वैसे स्टील में मढ़ाया हुआ भी मिलता है मार्केट में, काले धागे में कमर में, तो नज़र दोष से बचे रहते हैं। बड़े आदमी भी पहनते हैं इसको कलाई में। लेकिन अगर आप अपने घर में एक छोटी सी सिंदूर की डिबिया में इसको भर कर रखते हैं पांच गोमती चक्र किसी भी शुक्रवार को, तो धन स्थिर रहता है। और ये है केले के पौधे की जड़। किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष की गुरुवार यानी थर्सडे, जिसको हम बृहस्पतिवार कहते हैं, इस दिन जाकर केले के वृक्ष को प्रणाम कर उनसे आज्ञा लेकर थोड़ा सा जड़ उठाकर ले आएं, पूजा पाठ करके पीले कपड़े में लपेट कर धन स्थान पर रख दें या पीले धागे में लपेट कर धारण कर लें, तो आपका गुरु बेहतर होता है, हर तरह की मुश्किलें दूर हो जाती है, चाहे वो संतान विवाह की ही क्यों ना हो। हल्दी का पौधा, वैसे तो गमले में इसको जरूर लगाना चाहिए, क्योंकि हल्दी का पौधा लगाना शुभता को बढ़ाता है और आपके घर पर किसी का तंत्र क्रिया नहीं होगा, लोग तांत्रिक टोने टोटके जैसी चीज़ें नहीं कर पाएंगे। तो अपने घर के गमले में लगाइएगा जरूर हल्दी का पौधा, जहाँ होता है वहाँ खुशियाँ होती हैं। और ये है सहदेवी। सहदेवी का जो पौधा होता है ये तीव्र आकर्षण पैदा करता है और जिसके भी पास हो ये पौधा या इसका जड़, उस वो खुश नसीब है। कैसे प्रयोग करेंगे? देखिए, किसी भी शुभ दिन में, जैसे गुरु पुष्य नक्षत्र है, रवि पुष्य नक्षत्र है, थोड़ा सा जड़ उखाड़ कर या पूरा पौधा उखाड़ कर ले आए प्रणाम करके, इसको सुखा लें। सुखा कर इसको पूरे का आप चूर्ण बनाएं, उसके गोली बनाएं और फिर इसको स्टोर कर लें। रोज घिस कर थोड़ा सा तिलक लगाएं। आप चाहें तो सिर्फ जड़ का भी तिलक लगा सकते हैं। वशीकरण होता है, आप जो काम में जाएंगे उसी काम में सफलता मिलेगा। ये है आंकड़े का पौधा। आंकड़े का पौधा वही आग का पौधा जो शिव जी को चढ़ता है जो फूल। तो ये आंकड़े का पौधा घर के मुख्य दरवाजे के बाहर हो, अंदर नहीं, बाहर, तो तंत्र क्रियाएं आप पर असर नहीं करती। लेकिन अगर इस सफ़ेद आंकड़े के पौधे के जड़ को लाकर आप धारण करते हैं तो आप पर कोई टोना टोटका जादू नहीं चलता। और अगर इसको, इसके जड़ को आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से बांध दें तो आपके घर पर किसी की बुरी दृष्टि पड़ ही नहीं सकती। धन्यवाद।